आयरन परवीन आयरन परवीन साथ के श्रक्षी एक मक्बूल और मस्रूफ तरीक गुलुकारा थी जिन्हों ने पाकिसान की फिल्मी तारीक के दूसरे इश्रा यानि 1958 से 1966 तक के दस बरसों में सबसे ज्यादा फिल्मी गीत गाने का एजास हासल किया था आयरन परवीन ने तकरीबन चार सो फिल्मों में आठ सो के करीब गीत गाए वीडियो में आगर बढ़ने पहले आपसे एक छोटी सी दर्खास है कि वीडियो को लाइक करना मत भूलीगा और चैनल को अभी तक सबस्क्राइब नहीं किया तो चैनल को जरूर सबस्क्राइब करें आईरन पररीन ने चार सो से जाएज फिल्मों के लिए नगमा सराई की थी और इनके गाये हुए फिल्मी गीतों की तादाद आठ सो के लगबग है लेकिन सूपर हिट गीतों का तनासुब इंतहाई कम है यकीन इस दोर में इन गीतों में से कहीं एक मकबूल भी हुए होंगे वरना इतने ज़्यादा फिल्मी गीत गाना मुम्किन नहीं हो सकता था आईरन पररीन की पहली फिल्म ममताज 1958 थी लेकिन इने ब्रेक त्रू फिल्म बंजारन 1962 से मिला था 1963 और 1964 में वो सबसे ज़्यादा गीत गाने वाली गलुकारा थी 60 के अश्रा में मजमूरी तोर पर सबसे ज़्यादा फिल्मी गीत गाने वाली गलुकाराएं बिल तर्तीब माला, आईरन परवीन, नसीम बेगम और नूर जहां थी आईरन परवीन मजाई गीतों की भी माहर थी जी हाँ, आईरन परवीन ने ज़्यादतर दो गाने याने डूइट डी यू एटी डूइट गाये थे और वाहिद गलुकारा थी जो मजाई गीत गाने में एहमद रुष्दी और मसूद राना जैसे दियो कामद गलुकारों को भी काबुमे रखती थी खास दोर पर एहमद रुष्दी के साथ आईरन परवीन के सोल से जायद गीत थे जिनमें जियरत तर मजाई गीत थे जो इस दोर की फिल्मों का एक लास्मी हिस्सा हुआ करते थे ऐसे गीतों में हेलो हेलो मिस्टर अब्दुल गनी कच्ची खड़ी में मक्खी पड़ी अल्ला जट पट से हीरो बना दे मुझे कुछ कुछ मुझ से मिलता जुलता बच्चो एक था राजा वेको साइकल थे टूर चले दमडी दा सक मालके मुझा मोलिय गबरु जवान वगेर शामिल है तुम ही ओ महबूब मेरे एधसास गाना जी हाँ आरेन परवीन ने मसूद राना के साथ 80 के करीब गीत गाये थे और वो पहले गुलुकारा थी जिनके साथ मसूद राना ने दोगाने गाये थे आरेन परवीन के दोनों सूपर एक गीतों के तालुक भी मसूद राना ही के साथ था तुम ही ओ महभूब मेरे मैं क्यों न तुम्हे प्यार करूँ फिल्म आइना 1966 ये गीत मसूद राना ने भी गाया था जो जियरा मकबूल हुआ था लेकिन फिल्म आइना 1966 के टाइटल पर मसूद राना का नाम आइरन परवीन एहमद रुश्दी और मैदी हसन से पहले लिखा गया था हलांके वो इन तीनों से जूनियर थे लेकिन इस वक्त मकबूलत में सबसे आगे थे इस गीत से ज्याद़ शोरत शायदी कभी किसी और गीत को मिली हो फिल्म इशारा 1970 में भी एक मुकालमा इसी गीत के बारे में था जब फिल्म के हिरो वहीत मुराद इस गीत को अपना पसंदीना गीत बता रहे होते हैं अभी भी इस गाने के बारे में बात की जाए तो ये होटलों के ग्रामो फोन रिकार्ड्स पर दिन बर बच्टा रहता रहता और बच्चे बच्चे की जुबान पर रहता था निके हुंदेयादा प्यार आइरन परवीन का सब्से सुपर हिट पंजाबी गीट भी मसूद राना के साथ था जो फिल्म मिर्जा जट उनिस सुसर्ट में गाया गया था निके हुंदेयादा प्यार वेखिंदेवी नवसार ये गीट इतना मकबूल हुआ था कि इस फिल्म की टीम ने जब अपनी अगली फिल्म बनाई तो वो इस गीट के पहले बोल पर थी आइरन परवीन और मसूद राना के यादगार गीट आइरन परवीन के मसूद राना के साथ गीतों में बड़ी वराइटी थी इन गीतों में से ये गीत मकबूल आम थे एक और बात मानी एक और जखम खाया खुद हमने अपने हाथों दिल का दिया जिलाया फिल्म बनाई 1966 आई रात बराताँ वली खुशी अंद चान चड़ेया फिल्म पैदागीर 1966 हुसन वालों को जिलाने की बुरी आदत है फिल्म आईना 1966 नूर खुदा मिले के हबीब खुदा मिले मुला तेरा करम है हमें मुस्तफा सल्ल्लाहु अलिह आलिही वसल्म मिले फिल्म जामबाद सन्च श्यासट इनके लावा मुतादि यादगार और गुम्नान गीत ऐसे भी थे जो मकबूल नहीं हुए थे लेकिन क्या कुमाल के रुमांटिक गीत थे और जिने सुनकर पचास केश्रा के रफी लता के रुमांटिक गीतों का गुमान होता था उनमें से चंद एक के बोल ये हैं तारों की च्छियां च्छियां मन भरे न सायां तुमने ये क्या किया फिलम सागर सन्पैंसट तूरी तूरी जानी ऐनी गुसे गुसे होके जरा जिनी गाल मेरी सुन लाव खलो के फिलम खेडन दे दिन चार सन्पैंसट निकी जिनी गालू तो मुक मोड के मेरा दिल तोड के दिलदार चलिया फिलम पिंडी दिखडी 1968 तुम मुझे अपनी मुहबत दे दो दिल में रहने की अजासत दे दो फिलम अलिफ लैला 1968 मुहबत का वादा हमेशा न बाना ना के चुराना ना दामन चुडाना फिलम शाही महल 1968 सुन चना सत्मी दिया मेरे वीर नो नदर ना लामी फिलम गैरत मन उनी सो इनतर आजाओ जरा मिल बैटे हम कुछ कह लेंगे कुछ सुल लेंगे फिलम दाग उनी सो इनतर चान भी सामने आते हुए शर्माता है फिलम प्यार की जीत उनी सो इनतर मेरा हबीब है तूं मेरा नसीब है तूं आजा रे आजा फिलम दुबागी उनी सो इकतर इस बेवफा का ऐ दिल हम न गिला करेंगे फिलम इरादा गैर रिलीस शुदा फले फले दुनिया में तूं दुनिया तेरी आबाद हो फिलम नई जिन्दगी गैर रिलीस शुदा आइरन परवीन के चंद दीगर मकबूल गीतों की एक फैरिस ये भी है कदम बढ़ाओ साथ ही हो बड़े चलो फिलम सलतनत उनी सो साथ महला हेट खलोतिया तुछ जो रहें ये कोई हो फिलम मिट्टी दिया मूरता सन साथ जित्थे आप वसना है माईया सदला कोल वे फिलम हाथ जोड़ी 1964 चुनि केसरी ततले दियां तारियां फिलम लाई लग 1964 रत सावन की रे मन भावन की फिलम जमीन 1965 मान भी जाओ गुडिया रानी नहीं रूठना अच्छा फिलम हम रही 1966 असी पिछली रात दितारे फिलम चुगल खोर 1966 दिल ना लगाना जाके देश पर आए फिलम इनसानित 1966 पिंडी दिकडी रामा बोल गई है फिलम पिंडी दिकडी सन 68 आइरन परवीन के बारे में बताया जाता है कि वो इंगलिस्तान में रहती थी और इनका तालुक मसी बरादरी से था आम तोर पर फिलम इश्तहारात में गीतों ये गलुकारों का जिकर नहीं होता था लेकिन 4 डिसंबर 1966 के एक फिलम इश्तहार के मताबिक फिलम आइना की पहचान ही मसूद राना और आइरन परवीन का गाया हुआ सुप पर हिपकीत तुमी हो महबूब मेरे था जो खैबर से कराची तक जुबां सदे आम था ये एक दिल्चस्प इतफाक है कि आइरन परवीन के दोनों मकबूल तरीन गीतों के बोलों पर फिलमे बनाई गई थी, दोनों घीतों मेंसे इनके साथ मसूद राना थे और दोनों फिलमेे और 38 पंजाबी गीरती थे इन मेंसे चंद एक ये हैं लच के कमरिया मोरी में नाजुक छोरी के हाई है मुझसे चला न जाए फिल्म बंजारन 1962 पट गुंगट के खोले खोले तुम आजाए बाबु जी फिल्म बंजारन सन बासट गुरा मान कर कहां चल दिये ये तो इश्क वालों का फर्द है आदाब अर्ज है फिल्म शिरारत 1963 गली गली में दिल बेचूं है नाम मेरा दिलदार प्यार मिलेगा इतना सस्ता कहां मेरी सरकार फिल्म शिरारत 1963 वो जाने मन जरा रुपचा कि अदा ना हमको दिखा फिल्म कतल के बाद 1963 दुनिया रेल गाड़ी है सांप की सवारी जो समझे वो खलाड़ी ना समझे वो नाड़ी भईया फिल्म बेटी संचोंसट ये तु पुछे में कौन ते में अंगरेजी न चानी तेरा मुंशी मेरा चैचानी ते चाचा माची गाचानी फिल्म मेरा माही 1964 तारों की ठेये चेये मन भरे न सहीं तुमने ये क्या किया फिल्म सागर 1965 शैर का नाम है कराची बच के रहना यहां फिल्म बहाना 1965 आज मेरे दिल की कलिया खिलने का जमाना आया फिल्म बहाना 1965 नीले नीले आसमान पे बादल है काले फिल्म ये जहां वाले 1965 ये मुखड़ा एक आईना है जो सची बात बताता है फिल्म ये जहां वाले 1965 नई भुका शेहर गिरांदा नई चाज उल्फांदी छांदा फिलम पलपली साहब 1965 नूरिया भोलिया भालिया वे उल्टिया समझाँ वालिया फिलम पलपली साहब 1965 इसके लावें चे कई मखबूल गीत है जिन्हें अगर मैं गिनाओं तो इस पर एक मजीद मुझे और वीडियो बनानी पड़ जाएगी लेकिन उमीद करता हूँ कि आपको यहां तक मेरे वीडियो पसंद आई होगी वीडियो पसंद आई हो तो चैनल को जुरूर सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा शुक्रिया